ये जिस हम जगह पे खड़े हैं ना, यहाँ देखिए एक बहुत बड़ा टावर लगा हुआ था, पूरा का पूरा रातों रात नहीं खुला है। पाँच साल से रेंट नहीं मिला, सात लाख लगभग रेंट लेके भाग गई। क्या पता कि कंपनी ने ही खुद उठवा लिया हो, कहीं ऐसा ना हो कि इसी तरह से आपका पैसा भी जाए, जमीन का भी बुरा हाल हो जाए और आप लूट भी जाए। नमस्कार, प्रणाम, मैं हूं सुमित कुमार और आप देख रहे हैं sach Bihar. आप उस बिहार में रहते हैं जहां लोहा का कभी पुल चोरी हो जाता है, तो कहीं रेलवे का पुराना इंजन, तो कहीं पूरा का पूरा टावर गायब। पता नहीं इस बिहार में रोजगार और रोजगारों को लेकर लोगों की राय क्या है, पर चोर बहुत शातिर है भैया। अब बताइए, जिस हम जगह पे खड़े हैं ना, यहाँ देखिए एक बहुत बड़ा टावर लगा हुआ था। टावर किस चीज का था? एयरसेल कंपनी का था, जीटीपीएल के थ्रू लगा हुआ था। अब ये टावर कितने साल से, लगभग पंद्रह साल से भी ज्यादा, दो हज़ार छह से लगा हुआ था यहाँ पे। और ये घटना है पटना के गर्दनी बाग का राजपुताना, यारपुर राजपुताना ये जगह है। और जो आप खबरों में देख रहे होंगे आजकल भी कि ये कैसे किस कैसे किस तरह से इतना बड़ा सा टावर जो यहाँ पे लगा हुआ था, पूरा का पूरा रातों रात नहीं खुला है। दो से तीन दिन बहुत प्यार से, आराम से, एकदम सारी व्यवस्था जुगाड़। और मैं इस गली को दिखाऊंगा आपको चल के, आइए जरा आजाद दिखाइए कि कितना पतला संकरी गली है। ऐसा भी नहीं है कि यहाँ से इस गली से निकलने के लिए कोई बड़ा सा एकदम ट्रक आया होगा। एक पतला सा गली है जिसे सिंगल हैंडेडली एक आदमी ही टांग कर ले गया होगा दोनों तरफ से धीरे धीरे। तो सोचिए कितने आराम से और कितने कॉन्फिडेंस में चोरी हुई है ये। ये जो जमीन मालिक है उनका नाम है मनमती देवी और उनके बेटे हैं विनोद सिंह। उनसे हमें अभी हमारी बात हुई थी, हालांकि उन्होंने कैमरे पे मना कर दिया आप बात करने के लिए, बोला है कि उन्हें वकील ने मना किया है उनका, क्योंकि मैटर अभी लीगल है। तो हमने भी उन्हें जोर जबरदस्ती नहीं की या मजबूर नहीं किया कि बात ही करना चाहिए उन्हें इस पे। लेकिन जरा सोचिए कि ये टावर इतना बड़ा गायब कैसे हुआ। और ये घटना एक नहीं है, एक नहीं है। आप भी अपने गांव के आसपास ऐसी घटनाएं हुई हैं तो बताइए, क्योंकि पुराना बीएसएनएल का जितना भी टावर था जो गांव में लगे थे आधा अधूरा, वो सब चोरी हो चुके हैं आज के डेट में। कंपनी ने कोई भी टावर नहीं खोला। ये बात अगर आपको लगता है आपके यहाँ भी कोई टावर काट के ले गए हैं, लोगों ने ये कहा है कि कंपनी की तरफ से खोला गया है, तो नहीं। क्योंकि क्यों नहीं, ये मैं आपको बताता हूँ। क्योंकि देखिए दो हज़ार छह से ये पूरा टावर लगा हुआ था। आपको मालूम है दो हज़ार सोलह सत्रह के बाद एयरसेल कंपनी बंद हो गई।
हम्म? 2016 में इस टावर के लिए भी ये लोग का नया जो कॉन्ट्रैक्ट था वो खत्म हो गया था, कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर हो गया था। फिर से कॉन्ट्रैक्ट होता है, कॉन्ट्रैक्ट होने के बाद एक साल तक वो रेंट देता है और एक साल के बाद वो रेंट नहीं देता है। मतलब कि 2017 स्टार्टिंग से रेंट इसका नहीं मिला और आज 22 है, पाँच साल से रेंट नहीं मिला, सात लाख लगभग रेंट लेके भाग गई कंपनी। और जब कंपनी रेंट, कंपनी के पास इस कंपनी ऑनर का ये, ये जो घर ऑनर है, जमीन ऑनर, उनका कहना है कि जब हम कंपनी के दरवाजे पे जाते थे तो गार्ड को सख्त हिदायत दी गई थी कि टावर से संबंधित कोई भी लोग आए तो उसे अंदर मत आने दो। समझ रहे हैं पूरे गणित। तो क्यों ना कहा जाए कि कहीं ना कहीं कंपनी का भी हाथ हो सकता है इसमें, हो सकता है। कंपनी इतना दिन यहाँ पे क्यों नहीं आई, एक बहुत बड़ा सवाल है। क्या सात लाख वो किराया नहीं देना चाहती थी? अब कंपनी पे चूंकि काउंटर में केस ये ना हो जाए कि वही चुरवा के ले गया या वही उन्होंने ही खोलवा लिया, क्योंकि दो तीन लोग आई कार्ड लगा के आते हैं प्रॉपर एकदम कंपनी के वेशभूषा में, टावर खोल के ले जाते हैं, कहते हैं कि एक महीना के अंदर पैसा दे दिया जाएगा। कंपनी जो खेत ऑनर है जिनके जमीन मालिक, उनको भी लगता है कि चलो एक महीना में भला हो, पैसा मिल जाए हमारा और कम से कम जमीन खाली हो मेरा। तो देखिए ये पूरी घटना है और इस तरह से हुई है। अब जो जमीन मालिक का सीधा सीधा कहना है कि हम क्यों ना माने कि कंपनी ये करना चाहती थी, या अगर चोर ले गया तो कंपनी इतना साल कहाँ थी, कंपनी क्यों लोगों से बात नहीं कर रही थी, पैसा क्यों नहीं दे रही थी, ये सब सवाल है। क्या पता कि कंपनी ने ही खुद उठवा लिया हो लोगों से लगवाकर। अब कंपनी का काउंटर में जाहिर सी बात है कि इसके लिए ये कहना होगा कि जमीन मालिक ने ही ये करवाया है अपने पैसे निकलवाने के लिए। तो देखिए अब ये लीगल खेल है, बस समझिए, बट इस खेल में चोरी की इस घटना को समझिए कि किस तरह से किस शातिरपने से हुई है। तो इससे भी ज्यादा जागरूकता वाली बात यह है कि अगर आपके जगह पे भी कोई भी टावर, पुराना पड़ा टावर अगर खोला जा रहा है तो उससे संबंधित जब लोग आते हैं तो पूरा लीगल नोटिस खोजिए, लिखित में जवाब खोजिए, उन लोगों जो आते हैं उनके आधार पैन सब देखिए, जो भी जिम्मेदार हो, और उसके बाद पुलिस वेरिफिकेशन भी हो सके तो करवाइए, उसके बाद खोलने दीजिए। तो ये हाल है, देखिए किस तरह से, देखिए इस तरह से बोल्ट यहाँ पे कितना विशाल का टावर होता है, आपको आइडिया है। सारे खुल चुके हैं, दो तीन दिन में खुले हैं पूरा टावर, और हमने गली दिखाया ही कि किस तरह से वहां से ले जाया गया है। देखिए पूरी पूरे चीजें थी यहाँ पे टावर से संबंधित, जनरेटर वगैरह सब था इधर।
और ये खुल चुका है। अब अब हम अगला कोशिश ज़रूर करेंगे, हम ये अगला कोशिश ज़रूर करेंगे कि इस जीटीपीएल के ऑफिस जाकर पता करें कि वो क्या कर रहे थे, उनका क्या ओपिनियन है इस बारे में, उनकी क्या राय है, वो क्या लीगल कार्रवाई करने वाले हैं। सूचना अभी तक है कि अभी तक इस पे एफआईआर भी दर्ज नहीं हुई है, लीगल एफआईआर दर्ज भी नहीं हुई है, बस मीडियाबाजी चल रहा है। तो देखिए, बने रहिए इस खबर के साथ। और sach Bihar को सब्सक्राइब आपने नहीं किया तो कर लीजिए, पेज को फॉलो नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारे अपडेट और बहुत सारे ग्राउंड रिपोर्ट sach Bihar पर आपको देखने को मिलेंगे। नमस्कार।